राजधानी दिल्ली में एक बार फिर से कीजरिवाल सरकार बन चुकी है आम आदमी पार्टी की सरकार बनते ही दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने सरकार को खत लिखकर कहा है कि साल 2016 में 9 फरवरी के दिन जेनियू में भारत विरोधी नारे लगाए गए थे जिसके बाद दिल्ली के वसंद कुझ ठाने में IPC की धारा 124, 147, 149 और 120B के तहट मामले दर्श किये गए थे जेनियू में भारत विरोधी नारे लगाने के आरोप में जेनियू के पूर्व छातर संग अध्यक्ष कनहिया कुमार समेत अन्य पर कोट में कहा था कि सरकार को खतलिक कर दिल्ली पुलिस रुख साफ करने को कहे आपको बता दे कि दिल्ली सरकार ने अब तक जेनियू के पूर्व छातर संग अध्यक्ष कनहिया कुमार के खिलाफ राजद्रों का मुकदमा चलाने की इजाज़त नहीं दी है बुदवार को जब दिल्ली की पटियाला हाउस कोट में मामले की सुनवाई हुई तो दिल्ली पुलिस ने बताया कि अभी तक दिल्ली सरकार से राजद्रों का मुकदमा चलाने की अनुमती नहीं मिली है इसके बाद कोट ने दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को निर्देश दिया कि वो दिल्ली सरकार को खत लिखकर उनका जवाब मांगे जिसके बाद दिल्ली पुलिस की Special Cell ने केजरिवाल सरकार को खत लिखकर कनहिया कुमार समेत अन्य के खिलाफ राज़द्रोल का मुकदमा चलाने की फिर से अनुमती मांगी है दिल्ली पुलिस की Special Cell के जिप्टि कमिशनर ने केजरिवाल सरकार को लिखे खत में कहा है कि इस मामले की जाँच के बाद 14 जनवरी 2019 को कोर्ट में रिपोर्ट दाखिल की गई थी इससे पहले 10 जनवरी 2019 को दंड प्रक्रिया सहीता यानी CRPC की धारह 196 के तहट राजदरों का मुकदमा चलाने के लिए भी दिल्ली सरकार से इजाज़त मांगी गई थी जिसके लिए मामले से संबंदित दस्तावेजों को दिल्ली के ग्रह मंत्राले को भीजा गया था हलाकि अभी तक दिल्ली सरकार ने आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की मनजूरी नहीं दी है